आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज है विषम वर्तिकात्व से क्या तात्पर्य है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। तो आइए जानते हैं विषम वर्तिकात्व होता क्या है। तो उत्तर यह है कि वह अवस्था किसी पुष्प की वह अवस्था जिसमें वर्तिका वर्तिका व पुंकेसर पुंकेसर एक दूसरे के एक दूसरे के अनुपात अनुपात में लंबे अथवा छोटे होते हैं, छोटे होते हैं होते हैं। तो जैसे कि इसके नाम से पता ही चल रहा है कि यह विषम गुण यानी विपरीत गुण प्रदर्शित करते हैं। अगर वर्तिका लंबी होती है तो पुंकेसर छोटे होते हैं तथा पुंकेसर बड़े हो तो वर्तिका छोटी होती है। तो यह एक विपरीत गुण प्रदर्शित करता है। तो इसको कहते हैं विषम वर्तिकात्व। क्या कहते हैं? विषम वर्तिकात्व। तो अब जानते हैं आगे और इसके बारे में। ये इसमें जो फूल बनते हैं वो कैसे होते हैं? द्विरूपी फूल होते हैं, द्विरूपी फूल होते हैं। और यह द्विरूपी फूल कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। तो आइए जानते हैं दो प्रकार के कौन से होते हैं। पहले प्रकार में, प्रकार के फूल में जो वर्तिका होती है वह लंबी होती है, किंतु इसके पुंकेसर क्या होते हैं? छोटे होते हैं। ये विपरीत गुण प्रदर्शित कर रहे हैं। तो पुंकेसर छोटे हैं तथा वर्तिका लंबी है। और दूसरे प्रकार के फूलों में वर्तिका छोटी होती है, वर्तिका छोटी होती है एवं पुंकेसर बड़े होते हैं, पुंकेसर बड़े होते हैं। तो देखिए यह दो प्रकार के फूलों को द्विरूपी फूल के प्रकार हैं। ठीक है, अब इनका उदाहरण है वर्तिकात्व, विषमवर्तिकात्व किस पाया जाता है? यह अलसी के फूलों में भी पाया जाता है तथा प्रिमुला, प्रिमुला के फूलों में पाया जाता है। और इसका एक उदाहरण है खट्टी बूटी, जिसका वैज्ञानिक नाम है ऑक्जेलिया। ऑक्जेलिया क्या होते हैं? इसमें जो पुष्प होते हैं वह कौन से होते हैं? त्रिरूपधारी पुष्प होते हैं, त्रिरूपधारी पुष्प होते हैं। तथा इसमें क्या होता है कि लंबे पुंकेसर होते हैं, लंबे पुंकेसर होते हैं तथा तीन छोटी वर्तिका होती है, तीन छोटी वर्तिका होती है। तो हमारा उत्तर यही समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको यह प्रश्न समझ आया हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।